पीएम मोदी ने कहा कि सदियों के इंतजार, धैर्य और बलिदान के बाद आखिरकार अयोध्या में राम मंदिर का सपना पूरा हो गया है। उन्होंने कहा कि 22 जनवरी 2024 सिर्फ एक तारीख नहीं है, यह एक नए युग की शुरुआत है। उन्होंने टिप्पणी की कि हजारों साल बाद भी लोग इस तारीख और क्षणों को याद रखेंगे।
मोदी ने अयोध्या में राम प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा के बाद कार्यक्रम में अतिथियों को संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि रामलला को अब टेंट में रहने की जरूरत नहीं है, वह एक अद्भुत मंदिर में रहेंगे। मोदी ने इस बात पर दुख व्यक्त किया कि देश में संविधान लागू होने के बाद भी उन्हें दशकों तक भगवान राम के अस्तित्व के लिए लड़ना पड़ा। मोदी ने इस मामले में न्याय करने और कानून के मुताबिक राम मंदिर बनाने के लिए सुप्रीम कोर्ट को धन्यवाद दिया। मोदी ने तपस्या में चूक के कारण इतने लंबे समय तक यह काम पूरा न कर पाने के लिए राम से माफी मांगी। अथिरथ महारथस ने अयोध्या राम मंदिर में राम की मूर्ति के समर्पण समारोह में भाग लिया। राजनीतिक नेता, उद्योगपति, फिल्मी सितारे और खिलाड़ी राम जन्मभूमि पर पहुंचे और श्री रामचंद्र मूर्ति के प्राण प्रतिष्ठा अनुष्ठान में भाग लिया। तेलुगु राज्यों के कई राजनेता और फिल्म अभिनेता भी शामिल हुए।
आज हमारे राम आ गए हैं। सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आ गए हैं। सदियों का अभूतपूर्व धैर्य, अनगिनत बलिदान, त्याग और तपस्या के बाद हमारे प्रभु राम आ गए हैं। इस शुभ घड़ी की आप सभी को, समस्त देशवासियों को बहुत बहुत बधाई। मैं अभी गर्भगृह में ईश्वरीय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। कितना कुछ कहने को है, लेकिन कंठ अवरुद्ध है। मेरा शरीर अभी भी स्पंदित है, चित्त अभी भी उस पल में लीन है। हमारे रामलला अब टेंट में नहीं रहेंगे।
हमारे लाल रामलला अभी दिव्य मंदिर में रहेंगे। मेरा पक्का विश्वास है, अपार श्रद्धा है कि जो घटित हुआ है इसकी अनुभूति देश के, विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी। ये क्षण अलौकिक है, ये पल पवित्रतम है, ये माहौल, ये वातावरण, ये ऊर्जा, ये घड़ी प्रभु श्री राम का हम सब पर आशीर्वाद है। 22 जनवरी 2024 का ये सूरज एक अद्भुत आभा लेकर आया है। 22 जनवरी 2024 ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं, ये एक नए काल चक्र का उद्गम है। राम मंदिर के भूमि पूजन के बाद से प्रतिदिन पूरे देश में उमंग और उत्साह बढ़ता ही जा रहा था। निर्माण कार्य देख देशवासियों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था। आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है। आज हमें श्री राम का मंदिर मिला है। गुलामी की मानसिकता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट्र, अतीत के हर दंश से हौसला लेता हुआ राष्ट्र ऐसे ही नव इतिहास का सृजन करता है। आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारीख की, आज के इस पल की चर्चा करेंगे।
और ये कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं, इसे साक्षात घटित होते देख रहे हैं। आज दिन दिशाएं, दिग दिगंत।
मूर्तिकार अरुण योगीराज ने कहा कि वह खुद को भाग्यशाली मानते हैं कि उन्हें रामलला की मूर्ति बनाने का मौका मिला है। रामलला की मूर्ति के उद्घाटन समारोह में शामिल हुए योगीराज ने कहा कि भगवान राम का आशीर्वाद उन पर हमेशा रहेगा। रामलला की मूर्ति के मूर्तिकार अरुण योगीराज का कहना है कि उन्हें लगता है कि वह इस समय पृथ्वी पर सबसे भाग्यशाली व्यक्ति हैं, जबकि तीन अलग-अलग मूर्तिकारों ने अयोध्या में प्रतिष्ठा के लिए तीन मूर्तियां बनाई। कर्नाटक स्थित मैसूर के मूर्तिकार अरुण योगीराज द्वारा बनाई गई मूर्ति को चुना गया। केंद्रीय मंत्री kishan reddy ने बालाराम के सम्मान के अवसर पर सिकंदराबाद में उज्जैनी महाकाली मंदिर के पास आयोजित एक विशेष समारोह में kishan reddy ने कहा कि विश्व के इतिहास की सबसे बड़ी आध्यात्मिक घटना भारत में घटी है। केंद्रीय मंत्री kishan reddy ने कहा कि जाति और क्षेत्र से परे 150 करोड़ लोगों ने अयोध्या में बाल राम के जीवन की प्रतीक्षा की। इस कार्यक्रम में सभी ने भाग लिया। कहा जाता है कि देश के किसी भी गांव या कस्बे में राम नाम जाप किया जाता है। उन्होंने कहा कि लाखों लोगों के त्याग और संघर्ष, हजारों संतों और जन-जन के बलिदान से आज अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण साकार हुआ है। पता चला है कि देश के बच्चों से लेकर बूढ़ों तक को राम का नाम जपते और महाक्रतु में भाग लेते देखकर उन्हें लगा कि यह ईश्वर का आशीर्वाद है।
अर्चयामि। ओम श्री राम तुलसी अर्चयामि। ओम श्री राम तुलसी अर्चयामि। ओम श्री राम तुलसी अर्चयामि।
ओम श्री राम तुलसी अर्चयामि।
ओम श्री लक्ष्मणाय नमः।
श्री राम तुलसी अर्चयामि।
ओम श्री भास्कराय नमः।
श्री राम तुलसी अर्चयामि।
श्री महाभुजाय नमः। श्री गांधीयाय नमः। श्री सद्गुरुदेव श्री हनुमत प्रियाय नमः। श्री महावल्लभे नमः। श्री आदित्य पुरुषाय नमः। श्री मर्याद पुरुषाय नमः। ओम परम पुरुषाय नमः। ओम पुण्यदेव।
నమః. ఓం జలరసదాయ నమః.
अयोध्या में बालाराम की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर सनत नगर विधानसभा क्षेत्र के बीके गुड़ा जया भारती स्कूल के परिसर में राम की छवि पर एक विशेष पूजा की गई। राम भक्तों ने बड़े पैमाने पर भाग लिया और श्री राम भजन किया। उनके घर की दीवारों पर जय श्री राम और झंडे लहराए गए। इस कार्यक्रम में लिंगमपल्ली नरसिंह राव, आकुला महेश, रविंद्र गौड़ और विष्णु ने भाग लिया। राम भक्तों ने बड़े पैमाने पर भाग लिया और श्री राम भजन किया। उनके घर की दीवारों पर जय श्री राम के झंडे लहराए गए। इस कार्यक्रम में लिंगमपल्ली नरसिंह राव, आकुला महेश, रविंद्र गौड़ और विष्णु ने भाग लिया। नारायणम्मा इंजीनियरिंग कॉलेज के वाइस चेयरमैन श्री विद्या रेड्डी ने कहा कि अयोध्या में बाल राम के जीवन का संघर्ष कार्यक्रम देश और दुनिया के लिए प्रेरणा है। शेखपेट स्थित जी नारायणम्मा विद्यालय में राम प्रतिष्ठा कार्यक्रम के सम्मान में छात्रों ने कॉलेज परिसर में बड़े पैमाने पर आध्यात्मिक कार्यक्रम आयोजित किए। नारायणम्मा इंजीनियरिंग के उपाध्यक्ष श्री विद्या रेड्डी ने कहा कि उन्होंने अपने दादा पुल्ला रेड्डी के नेतृत्व में राम मंदिर के निर्माण के लिए सहयोग प्रदान किया था। प्रिंसिपल रमेश रेड्डी ने कहा कि नारायणम्मा इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्रों के मार्गदर्शन में बाल राम के सम्मान कार्यक्रम के दौरान छात्रों द्वारा कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। उन्होंने कहा कि प्रत्येक विद्यार्थी को राम के बताए मार्गों पर आचरण करने की अत्यंत आवश्यकता है।
జై శ్రీరామ్.
నా పేరు శ్రీ విద్య. నేను పుల్లారెడ్డి గారి మనవరాలండి. I'm the granddaughter of late Shri G Pulla Reddy garu. So this is G Narayanamma Institute of Technology and Science, one of the institutes that my grandfather has established. Um, today you can see uh, an environment of uh, celebration and joy, not just here, across all our schools and colleges we are doing this. So we are celebrating two things. Uh, one is, of course, uh, the uh, moment of Pran Pratishtha in Ayodhya temple and uh, the fight over the last three decades uh, that um, we went through uh, to get this uh, done, and uh, how how uh, the contribution of uh, Sri uh, G. Pulla Reddy Garu was uh, done at the very beginning when this movement actually started, and uh, his uh, um, how he contributed, how he he uh, his uh, his wife G. Narayanamma, all our family, Um, they were the fore, they were in the forefront of this uh, movement, and his soul, wherever it is right now, uh, it must be really happy.
Ayodhya में राम मंदिर में भगवान राम की मूर्ति को लेकर पूरे देश में उत्सव का माहौल है। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय, महाराष्ट्र के पूर्व राज्यपाल सी एच विद्यासागर राव और मुशीराबाद के विधायक मूठा गोपाल ने मुशीराबाद निर्वाचन क्षेत्र में अधिकमेट अंजनेय स्वामी मंदिर में आयोजित उत्सव में भाग लिया।
दशरथ राम जन्मभूमि में मापे गए पूरे देश में बाल राम के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को देखने के लिए देश के विभिन्न हिस्सों से बड़ी स्क्रीनें लगाई गई हैं। अधिकमेट अंजनेय स्वामी मंदिर में लगी एलईडी स्क्रीन पर अयोध्या के राम मंदिर में भगवान श्री राम की मूर्ति की स्थापना दिखाई गई। इस मौके पर आसपास का इलाका जय श्री राम के जयकारे से गूंज उठा।
सिकंदराबाद विधायक एवं पूर्व डिप्टी स्पीकर पद्मराव गौड़ ने कहा कि श्री राम के आदर्शों का सभी को अनुसरण करना चाहिए। अयोध्या में श्री राम की मूर्ति की स्थापना के उपलक्ष्य में श्री राम युवा सेना के तत्वाधान में सिकंदराबाद के पॉट मार्केट में एक विशाल शोभा यात्रा निकाली गई।
सिकंदराबाद में विधायक पद्मराव गौड़ ने शोभा यात्रा का शुभारंभ किया। पद्मराव गौड़ ने मोंडा मार्केट, अशोकनगर और अन्य स्थानों पर इस शोभा यात्रा में भाग लिया। पद्मराव गौड़ ने कहा कि सभी लोगों को राजनीति, जाति और धर्म से ऊपर उठकर श्री राम का गुणगान करना चाहिए। समुदाय के नेता नेमीचंद और अन्य ने भाग लिया।
अयोध्या में बालराम की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर महेश्वरम केंद्र में श्री राजराजेश्वरी मंदिर और श्री रामुलावारी मंदिर में पूजा की गई। भगवान राम का इतिहास बताकर पूजा अर्चना की गई।
श्री राज राजेश्वरी मंदिर में एलईडी स्क्रीन लगाई गई और भगवान राम की कहानी बताते हुए पूजा की गई। मंदिर परिसर में श्रद्धालु स्क्रीन पर देखते देखते जय श्री राम के जयकारे लगाते हुए भक्ति में डूब गए। इस कार्यक्रम में बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। भगवान राम के जयकारे से प्रांगण भक्तिमय हो गया।
अयोध्या में श्री राम लला के प्राण प्रतिष्ठा के बाद मेडचल शहर के कई युवाओं ने बड़े पैमाने पर बाइक रैली निकाली। वे भगवा ध्वज थामे जय श्री राम जय जय श्री राम, राम लक्ष्मण जानकी जय बोलो हनुमान की का नारा लगाते हुए रैली में आगे बढ़े।
सभी का 500 साल पुराना सपना खुशी से झूम उठा। बाद में हिंदू वाहिनी के तत्वाधान में मेडचल कस्बे के मुख्य बाजार में लाइव स्क्रीन के माध्यम से अयोध्या में बालाराम प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम देखा गया। इस कार्यक्रम में हिंदू वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि पूरे देश में श्री राम नाम का मार्ग अत्यंत आनंददायक है।
अयोध्या में भगवान राम की प्रतिष्ठा के अवसर पर चंदनगर में वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर में विशेष पूजा की गई।
चंदनगर के वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर में विशेष पूजा की गई। इस कार्यक्रम में बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। मंदिर समिति ने भक्तों के लिए अन्नदानम का आयोजन किया। पूजा अर्चना के बाद भगवान राम की शोभा यात्रा निकाली गई।
राजस्व मंत्री पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी ने अधिकारियों को क्षेत्र का दौरा करने और कार्यों की प्रगति की निगरानी करने का आदेश दिया। मंत्री ने खम्मम न्यू कलेक्ट्रेट में पालेरू निर्वाचन क्षेत्र के विकास कार्यों की प्रगति की समीक्षा की।
उन्होंने कहा कि मिशनरी के जवाबदेही के साथ काम करना चाहिए, लोगों को बेहतर सेवाएं प्रदान करना चाहिए, सरकारी प्रणालियों में विश्वास पैदा करना चाहिए, अस्पतालों में डॉक्टर उपलब्ध रहें। उन्होंने चेतावनी दी कि वे औचक निरीक्षण करेंगे, यदि कर्तव्यों में लापरवाही बरती।
विकाराबाद जिले के चौधापुर में खुले बाजार में स्थानीय लोगों को आंगनवाड़ी से मुर्गी के अंडे बेचते हुए एक व्यक्ति को पकड़ा गया। स्थानीय लोग इस बात से आश्चर्यचकित थे कि मुर्गी के अंडे जो बच्चों और शिशुओं को दिए जाने थे, बाजार में पाँच रुपए की दर से बेचे जा रहे थे।
मुर्गी के अंडों पर भले ही सरकारी मुहर लगी हो, फिर भी वह शख्स बेखौफ होकर इन्हें बेचकर पैसे कमा रहा है। जब उनसे पूछा गया कि मुर्गी के अंडे कहाँ हैं, तो उन्होंने कहा कि उन्हें संगारेड्डी जिले के तूपरान में वेंकटेश नाम के व्यक्ति ने दिया था। जब वेंकटेश से पूछा गया कि वह कौन है, तो उसने बताया कि वह एक वाहन चालक है जो आंगनवाड़ी केंद्रों में मुर्गी के अंडों की आपूर्ति करता है। स्थानीय लोग मांग कर रहे हैं कि अधिकारी उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें जो शिशुओं और बच्चों को दिए जाने वाले चिकन अंडे का इस्तेमाल कर रहे हैं।
मुलुगु जिले के मेडाराम में महाजतरा के दौरान जिला आदिवासी कल्याण आश्रम हाई स्कूल के छात्रों ने प्लास्टिक प्रतिबंध के खिलाफ जागरूकता रैली निकाली। एथुरु नगरम आईटीडीए पीओ अंकिता ने झंडा लहराकर इस रैली की शुरुआत की। विद्यार्थियों ने प्लास्टिक का उपयोग न करें, सूती थैलों का उपयोग करें जैसे नारों के साथ रैली निकाली।
आईटीडीएपीओ ने सुझाव दिया कि मेडराम मेले में आने वाले भक्तों को प्लास्टिक बैग के बजाय सूती बैग का उपयोग करना चाहिए। प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने की मांग को लेकर रविवार को Medaram tribal welfare high school के छात्रों के साथ अम्मावारी गड्डेला से मेडराम गांव तक रैली निकाली गई। इस अवसर पर बोलते हुए पीओ ने सुझाव दिया कि मेले को प्लास्टिक मुक्त बनाया जाए। सबसे पहले अम्मावारी गड्ढे पर पूजा की गई और कपास की थैलियां पुजारू संघ के अध्यक्ष सिद्ध बोइना जग्गाराव को सौंपी गई।
इसके बाद उन्होंने आईटीडीए कैंप कार्यालय में मरम्मत का कार्य निरीक्षण किया, कार्य की गुणवत्ता बनाए रखने का आदेश दिया। मेले के दौरान कार्यों में प्रगति के बारे में R and B D E R W S A E से बात की। जपन्ना वागु क्षेत्र में पार्किंग स्थल, यातायात प्रबंधन, स्नान घाट और आदिवासी संग्रहालय का दौरा किया। उनके साथ एपीओ वसंतराव, एंडोमेंटाइओ राजेंद्रम और ट्राइबल डेवलपमेंट एई देसीराम भी थे।
स्थानीय लोग शिकायत कर रहे हैं कि सेरेलिंगमपल्ली जीएचएमसी के अधिकारी स्वच्छता बनाए रखने में विफल रहे हैं। उन्होंने कहा कि सड़क पर जमा कूड़ा कचरा नहीं हटाया जा रहा है।
नलगोंडा से गोपनपल्ली तक सड़क पर सॉफ्टवेयर उद्योग और प्रतिष्ठित शैक्षणिक संस्थान है। उन्होंने कहा कि इस सड़क के दोनों ओर फुटपाथ पर प्लास्टिक कचरे का ढेर जमा हो गया है, जिससे प्रतिदिन हजारों लोग यात्रा करते हैं। इस सड़क से गुजरने वाले लोगों पर कूड़ा उड़कर वाहनों पर गिरता है। स्थानीय लोग अपनी शिकायतें व्यक्त कर रहे हैं कि वे स्वच्छता अधिकारियों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, जिन्होंने कई बार इस मामले में अनुरोध किया है।
हाल ही में हैदराबाद में आग लगने की एक घटना के बाद हुई दुर्घटनाएं चिंता का कारण बन रही है। क्योंकि अब सर्दी का मौसम है, इसलिए कई लोग खुली जगहों पर अलाव जला रहे हैं। इनसे अग्निकांड भी हो रहे हैं। हाल ही में हैदराबाद में एक और आग हादसा हुआ है।
दिलसुख नगर आरटीसी डिपो में आग लगने से हड़कंप मच गया। डिपो में खड़ी एक बस में अचानक आग लग गई। आग धीरे धीरे फैलती गई और पास की दूसरी बस को भी अपनी चपेट में ले लिया। डिपो कर्मचारियों ने आग बुझाने की कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। दो बसें जल गईं। सूचना मिलते ही दमकल कर्मी मौके पर पहुंचे और आग पर काबू पाया। हादसे के वक्त वहां कुछ और बसें खड़ी थीं। सौभाग्य से केवल दो बसों में आग लगी। दमकल की गाड़ियों के आने और आग पर काबू पाने से बड़ा हादसा टल गया। इस मामले पर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। बस में आग कैसे लगी, इसकी जांच की जा रही है। इस अग्निकांड में कोई जानहानि नहीं होने से सभी की सांसें अटकी हुई है। डिपो अधिकारियों का मानना है कि बस में शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी होगी।
అది కాదు బయట ఇస్తారా
మాట్లాడతారా?
पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता वाली समिति ने कहा कि एक देश एक चुनाव को लेकर उसे लोगों से करीब इक्कीस हजार सुझाव मिले हैं। इसमें कहा गया है कि इक्यासी फीसदी लोगों ने एक राष्ट्र एक चुनाव के समर्थन दिया है।
छियालीस पार्टियों से उनकी राय मांगी गई है और अब तक सत्रह पार्टियों से पत्र प्राप्त हुए हैं। कोविंद समिति ने कहा कि राज्यसभा सदस्य गुलाम नबी आजाद, कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल, पंद्रहवें वित्त आयोग के पूर्व अध्यक्ष एन के सिंह, पूर्व लोकसभा महासचिव सुभाष कश्यप पैनल बैठक में शामिल हुए। पता चला है कि समिति के सदस्य इस महीने की 27 तारीख को फिर से बैठक करेंगे। कांग्रेस, आप और तृणमूल कांग्रेस पार्टियां पहले ही पत्र लिखकर एक राष्ट्र एक चुनाव का विरोध कर चुकी हैं।
असम में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर हुए हमले के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने देश भर में विरोध प्रदर्शन किया। कांग्रेस महासचिव के सी वेणुगोपाल ने आरोप लगाया है कि राहुल गांधी की यात्रा के काफिले पर हमला सोची समझी योजना के तहत किया गया है। इस हद तक सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट किया गया।
वेणुगोपाल ने आरोप लगाया कि राहुल यात्रा के असम में प्रवेश करने के बाद से देश के सबसे भ्रष्ट मुख्यमंत्री हिमंत विश्व शर्मा अपने गुंडों का इस्तेमाल करके उनके काफिलों, संपत्तियों और नेताओं पर हमला कर रहे हैं। सभी को इन हमलों की कड़ी निंदा करनी चाहिए। यह भाजपा के फांसीवाद और गुंडागर्दी को उजागर कर रहा है।
ఇది బీజేపీ.
सनसनीखेज बिल्किस बानो केस में 11 दोषियों ने गुजरात की उप जेल में सरेंडर कर दिया। उन्होंने हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और कहा कि उनके कुछ दायित्व हैं और उन्हें आत्मसमर्पण करने के लिए और समय दिया जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनकी याचिकाएं खारिज कर दी और उन्हें आत्मसमर्पण करने की समय सीमा दी। परिणाम स्वरूप 11 दोषियों ने जेल अधिकारियों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया।
गोधरा ट्रेन आगजनी के हमले के बाद 2002 में गुजरात में भड़के सांप्रदायिक दंगों में बिल्किस बानो परिवार के सात सदस्य मारे गए थे। पाँच माह की गर्भवती बानो के साथ हमलावरों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। 2008 में एक विशेष सीबीआई अदालत ने 11 आरोपियों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई। गुजरात सरकार ने 2022 में 14 साल की सजा काट चुके लोगों को माफी दे दी है। इन सभी को 15 अगस्त 2022 को जेल से रिहा कर दिया गया था। इसके साथ ही बानो ने गुजरात सरकार के फैसले को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। इस महीने की 8 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार के फैसले को खारिज करते हुए अहम फैसला सुनाया है कि उनकी रिहाई अवैध है। उन्हें दो सप्ताह के भीतर जेल अधिकारियों के सामने आत्मसमर्पण करने का आदेश दिया।